मेरे सभी दोस्तों को भाई बेहनों को जै माता दी और नौराद के पूरे नौ दिन निकल गए पता ही नहीं चला मैं इतना बिजी रही कहीं जगराते चल रहे हैं कहीं जागरण चल रहा है तो मैं पूरा वीडियो नहीं ले पाई मंदिर में पूरे नौ दिन बहुत रौनक नहीं गरवा चलता रहा हमारे यहां टॉंशिप में और आज माता का विशर्जन है तो मैंने सोचा कि आपके साथ जरूर शेयर करूंगी तो यह हमारी माता है जिनका विशर्जन होना है और यह वो जगा है यह हमारे यहां का कलब है जहां हम लोगों ने खुब गरवा खेला तीन दिन हमारे यहां गरवा चला है सभी ने खुब इंजॉय किया इतने दिन और पीछे आप बस देख रहे हैं उसमें भी सब कर्थे हुए है और जिनको डांस करना थे नजॉय करना थे वो नीचे थे बाकी कुछ लोग बस में थे यह हमारे यहां के डॉक्टर है हमारे यहां का हॉस्पिटल जो है वो भी अपने आपको नहीं रोक पाए और वो भी आ पामिल होने माता का विसर्जन था तो नाचना सबको बनता था प्लीज अगर आपको यह थोड़ा सब अच्छा लगे माता का विसर्जन तो जरूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और देखिए हूंगट में हमारे डॉक्टर सहाब अब है वो साइड में है मिन सब अबने खुब फूल इंजॉय किया शायद आप भी इंजॉय कर रहे होंगे देखके और आप भी इस रंग में रंग जाईए हमने तो बहुत इंजॉय किया था तो यह हमारी टॉंसिप है आप देख रहे हैं जो इसमें मंदीर, क्लब, हॉस्पिटल, स्कूल सब एवलेबल ह हमारी बस इतनी सी ही दुनिया है तो हम सब इसी के ही टॉंसिप में ही रहते हैं इधर सब डॉक्टर्स हैं अपना इंजॉय कर रहे हैं कुमरिया दाने के कुमरिया कचप कर रही है जुटी किमाते प्रतिसा, माते प्रतिसा और तिल जरिया कचप कर रही है यह मेरी बेटी है जिसके साथ मैं डान्स कर रही हूँ अब हम जहां विसरجन होना उस जगे पहुच गये है तो हम इनको नहर में नहीं विसरजित करते हैं एक तलाब है तलाब मिंश क्या हमने उसमें गड़ा करके पानी डरवायगा उसमें तो बस उसी में भी विसरजित किया जाएगा और पहले आरती होगी इसके बाद विसर्जित होंगी मता मूर्ती विसर्जन के बाद हम सब बस में बैड़े क्योंकि गर्मी बहुत जादा थी और उसी में ही गाना गाने लगे और जैकारा लगाने लगे तो अंत में मैं आप सब के साथ मिलके बोलना चाहती हूँ जै माता दी